Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shaykh, मेरा सवाल, एक family relative जो मेरा close है, उसके उसने एक action किया है, उस पर है, कि उसने सही किया, गलत किया, उसको तवबा वाजी रेके, उस पर करके. Shaykh, मेरा family relative है, वो गाउं खेड़े में एक clinic चलाते हैं, अलहमदोरिला, वो एक doctor है, और एक दिन एक नौजवान, एक 20-24 साल की लड़की, जो उस गाउं खेड़े की है, वो शहर में पढ़ती है, वहाँ उसने जिना करके pregnant होगे और रोते हुए मेरे बाबा के पास है शे, कि अगर यह पता चलेंगे, तो मेरे माबाप खुद कुशी कर लेंगा, और मुझे भी मार देंगे, ऐसे बाते बोली उसने, तो मेरे बाबा ने डाट लगा के उसे एक gynecologist का नंबर दे दिया शे, शेहर में, शेहर की, तो उस gynecologist ने उस pregnancy को हटा दिया शे, तो मेरे relative ने क् क्या गुनाद हमाय है, शेह, इसको करना नहीं शाहिये थे, बिलकुल नहीं करना चाहिए था, अगर वो आदमी उनको नहीं पता था, कि यह जुर्म है हमारी शरीयत में, तो जाहिल आदमी पर तो गुनाहा नहीं है, लेकिन मैं नहीं समझता हूं कि इस जमाने में किसी को न कि जो है कानून ये जुर्म है तो बहरहाल अगर उनको शरीयत के खुक्म का इल्म नहीं है कोई गलती करते हुए तो ऐसी सूरत में तो वो गुनेगार नहीं है लेकिन कानून का मुझरिम है उसने कानून की भी मुखाल्पत की है तो ऐसा आदमी तोबा करेगा और आइंदा के लिए वो जो है इससे बाज रहने का अजम करेगा